जब भी कोई नया यूजर अपनी blog या फिर वेबसाइट बनाता है तो उनका जो मेन टारगेट होता है वो होता है एडसेंस अप्रूवल लेना। ये चीज़ सबके साथ होता है, ऐसा नहीं है कि मैं बोल रहा हूँ आपके साथ ही हो रहा है, मेरे साथ भी हुआ था। एडसेंस अप्रूवल लेने के लिए हम 20 से 30 पोस्ट लिख लेते हैं, कहीं से सर्च करके या फिर जो भी हमारे मन में आता है वो हम लिख लेते हैं और एडसेंस के लिए अप्लाई कर देते हैं। बाई चांस हमारे पास एडसेंस का अप्रूवल भी मिल जाता है, लेकिन प्रॉब्लम तब क्रिएट होती है जब हमारे पास ट्रैफिक नहीं होता है और हमारी एडसेंस में अर्निंग नहीं होती है। तब हमें पता चलता है एक्चुअल वैल्यू ट्रैफिक गेन करने का। अगर हमने शुरू में ही ट्रैफिक को फोकस किया होता तो आज हमारे एडसेंस में अर्निंग हो रही होती। लेकिन काफ़ी सारे यूजर्स की समस्या ये होती है कि उनके पास कीवर्ड नहीं होता है, वो किस कीवर्ड पे काम करे, किस टॉपिक पे अपनी पोस्ट को लिखे ताकि रैंक करे और उससे पोस्ट पे ट्रैफिक आए। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसा तरीका जिसकी मदद से अगर आप कीवर्ड फाइंड आउट करेंगे तो आपके पास लाखों की संख्या में कीवर्ड होगा जिस पे आप काम नहीं कर पाएंगे। इतने सारे कीवर्ड्स आपके पास हो जाएगा कि आप उस पर काम नहीं कर पाएंगे और उसमें जो भी कीवर्ड मैं आपको बताने वाला हूँ सारे लो कंपटीशन कीवर्ड्स होंगे जिस पे आप अगर पोस्ट लिखते हैं तो दो से तीन महीने में आपका पोस्ट टॉप वन पे भी आ सकता है। सारे तरीके इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप एक नए ब्लॉगर हैं और कीवर्ड्स को फाइंड आउट करना चाहते हैं, अपने साइट पर ट्रैफिक लाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आपका स्वागत है आज की इस फ्रेश वीडियो में। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की गूगल एप्लीकेशन या फिर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। अगर आप फ़ोन से करना चाहते हैं कर सकते हैं, लैपटॉप है, पीसी है, जिस भी डिवाइस से आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। सबसे पहले आपको किसी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको किसी एक कीवर्ड को सर्च कर लेना है जो आपके नीच से रिलेटेड हो, जो कि आपके कैटेगरी से रिलेटेड हो। यहाँ पे मैं एक कीवर्ड फाइंड आउट कर लेता हूँ, जैसे लोन रिसोर्स ऐप से लोन कैसे ले। ये एक कीवर्ड है जो मेरे नीच से रिलेटेड है, मेरी एक वेबसाइट है जिस पे मैं इस तरह की लोन वगैरह की पोस्ट लिखता हूँ। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे सर्च कर लिया। अब क्या करना है, कोई भी कीवर्ड आप सर्च करेंगे तो रिजल्ट में काफ़ी सारे कीवर्ड्स आपके सामने आएंगे, काफ़ी सारे वेबसाइट आपके सामने आएंगे जो टॉप टेन में रैंक कर रहे होंगे। तो आपको क्या करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, आपको किसी भी एक वेबसाइट को ओपन कर लेना है। मान लीजिए ये टॉप पे रैंक कर रहा है, इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद क्या होता है कि यहाँ पे उस पोस्ट की पूरी जानकारी हमारे सामने आ जाती है। एंड यहाँ पे हमें इस पोस्ट को रीड नहीं करना है, हमें क्या करना है, इसकी जो होम पेज है उस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद इसकी जो होम पेज की यूआरएल है इसको कॉपी कर लेना है। जैसे हम यहाँ से कॉपी कर लिए हैं। अब कॉपी करने के बाद यहाँ से आपका काम ख़त्म हो जाता है। अब आपको ज़रूरत होगी किसकी, इसकी। आपको Semrush की ज़रूरत होगी क्योंकि फ्री टूल से आपका काम नहीं होने वाला है। दो सौ रुपये पर मंथ के साथ आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कैसे लेना है, कैसे यूज़ करना है, उसका वीडियो मैंने डिटेल में बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आई बटन में आपको उसका लिंक मिल रहा होगा या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा एंड इसे ज़रूर परचेज कर लीजिएगा। दो सौ उनचास रुपये पर मंथ के साथ आता है एंड इसमें आप काफ़ी सारे कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका यूज़ करने के बाद ही आपको इस तरह का बेनिफिट मिलने वाला है, आपको काफ़ी सारे कीवर्ड्स पता चल जाएंगे। फ्री टूल में आपको एक्चुअल डाटा नहीं मिलने वाला है, तो इसको आपको परचेज करना होगा। जैसे आप मान लीजिए परचेज कर लिए हैं, अब उसके बाद क्या करना है, जो भी हमने कॉपी किया था वेबसाइट का होम पेज का यूआरएल, उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। आप अपने ही नीच के हिसाब से कीजिएगा, मैं अपने अकॉर्डिंग दिखा रहा हूँ, एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर डालने के बाद सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस वेबसाइट की सारी डाटा आ जाएगी कि इसके कितने कीवर्ड्स हैं, कितने इनकी ट्रैफिक आती है मंथली, सब कुछ यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटी सी वेबसाइट है, फिर भी टॉप वन पोजीशन पे रैंक करिए इस कीवर्ड पे। क्यों रैंक करिए? क्योंकि इसके पास वो कीवर्ड है। अब नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे जैसे आप आएंगे आपके सामने यहाँ पे व्यू डिटेल का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही नेक्स्ट पेज में आपके सामने जितने भी इनके कीवर्ड्स होंगे वो सभी आपको दिखाए जाएंगे। इसके हिसाब से आप पता लगा सकते हैं कि किस किस कीवर्ड पे कंपटीशन जो है वो लो है एंड उस पर आप अपना पोस्ट लिख सकते हैं। अगर आपका एक नया ब्लॉग है, नया वेबसाइट है, तो लो कंपटीशन कीवर्ड पे अगर आप काम करते हैं तो आपका पोस्ट जल्दी से रैंक हो जाएगा। तो शुरू में आपको लो पे काम करना है, ये सभी को पता है। यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं, इस पर कट कर देते हैं। अब जैसे हम नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पे आपको काफ़ी सारा कीवर्ड्स मिल जाएगा, लेकिन हमें फिल्टर आउट करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कीवर्ड डिफिकल्टी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे एंड वेरी ईजी कर लेंगे, अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद हमारे पास वही कीवर्ड दिखाया जाएगा जिस पे कंपटीशन काफ़ी कम होगा। एंड जैसे ही आप यहाँ पे देखेंगे लोन रिसोर्स ऐप सबसे पहले आ गया जिसे हमने वहाँ पे सर्च किया था, तो इस पे आप काम कर सकते हैं। ये अगर आपके नीच के रिलेटेड है। उसके बाद यहाँ पे है वाईफाई कैसे कनेक्शन करते हैं, वाईफाई कनेक्ट कैसे किया जाता है, इस तरह की एसबीआई बैंक से पैसा कैसे निकाले, इस तरह की जो कीवर्ड है यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सर्च वॉल्यूम कितना है और कंपटीशन कितना है। यहाँ पे आप इसके हिसाब से पोस्ट लिख सकते हैं। जितने सारे आप कीवर्ड लेना चाहते हैं यहाँ से आप ले सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना सारा कीवर्ड्स है। एंड जब मैं ऊपर की तरफ जाता हूँ तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि अगर आप वेरी इजी करेंगे तो इनके पास चार सौ सड़सठ कीवर्ड अवेलेबल है जिस पे आप काम कर सकते हैं। और चूँकि इनकी फ्रेश साइट है तो ये रैंक कर चुके हैं, तो आप भी इजीली रैंक कर सकते हैं। और ये जो आपका ऑर्गेनिक ट्रैफिक आएगा उससे आपके एडसेंस की सीपीसी भी अच्छी खासी मिल जाएगी। तो इस पे आपको काम करना चाहिए। इसके रिलेटेड अगर आपको और भी इश्यूज आ रहे हैं, मतलब आपको पता नहीं चल रहा है कि Semrush के थ्रू किस तरह से Keyword Research किया जाता है, कैसे लो कंपटीशन कीवर्ड्स को फाइंड आउट किया जाता है, तो इस तरह की जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। मैं उस पर एक डिटेल वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा और चाहूँगा कि आपको साधारण से साधारण भाषा में बताया जाए ताकि आप भी मेरी तरह अपने कीवर्ड्स को रैंक करा पाएँ एंड अपनी अर्निंग को डेवलप कर पाएँ। तो ये छोटा सा वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया किस तरीके से आप मिलियंस ऑफ ट्रैफिक ला सकते हैं, हज़ारों हज़ार कीवर्ड्स को फाइंड आउट कर सकते हैं और अपनी एडसेंस की अर्निंग को इंक्रीज़ कर सकते हैं। आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर देना है ताकि आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको अपलोड होते ही मिल जाएगी। अभी के लिए इतना है, मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डे के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।